सचिन पैलेट को मिलेगी राजस्थान मुख्यमंत्री पत की कमार राहूल गांधी के करीबी और कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता ने दी जानकारी पैलेट समर्थकों में आई जसने की आनधी वातादे की राजस्थान कॉंग्रेस में मुख्यमंत्री पत को लेकर चल रही धरादर बयान बाजीयों और भारत जोड़ो यात्रा के विरोत के सुवर के बीच पार्टी के वरिष्ट नेता जैराम रमेश ने बड़ा दावा किया है प्राम रमेश ने कहा है कि राजेस्थान में भारत जोड़ो यातरा सफल होकर रहेगी और कुछ सब्द जो सीएम की तरफ से इस्तेमाल किये गए हैं उन पर काम किया जाएगा उन लेखनी है कि हाल ही में सीएम असोक गहलोत ने एंडी टीवी को दिये इंटर्व्यू के दोरा सचिन पैलेट पर जबरदस्त हमला बोला था गहलोत ने पैलेट को गदार बताते हुए कहा था कि उन्हें सीएम के रूप में सुविकार कैसे किया जा सकता है गहलोत के इस इंटर्व्यू के बाद कॉंग्रेस की राजनिती का पारा काफी गर्मा गया था बतादे की गहलोत इससे पहले भी पैलेट को लेकर ऐसे सब्दों का इस्तेमाल कर चुके हैं पार्टी में इस बात पर भी चर्चा की जा रही है कि 25 सितंबर को हुए हाइप प्रोफाइल सियाइसी ड्रामे के बाद संगठन ने एक दूसरे पर बे फजूल की बयान बाजी नहीं करने को लेकर एड़वाईजरी जारी की थी लेकिन पार्टी के वरिष्ट नेता सिये मसोक गहलोत ने उसको भी तोड़ दिया और इसके बाद जैराम रमेश ने बोला कि कॉंग्रेस अलकमान इस पर जल्द ही फैसला लेगा 29 तारिक को राजस्थान कॉंग्रेस कमीटी की बैठक होगी उसके बाद फैसला निकल कर आएगा कि अलकमान किसके पक्ष में है कौन होगा राजस्थान का अगला मुख्य मंत्री सिये मसोक गहलोत ही रहेंगे या सचिन पैलेट बनेंगे